नमस्कार दोस्तों बेभार सर्मा हमारे चनल समस्य आपके समाधान हमारे में आपका स्वाहत करते हैं आज के जमाले में देखें और इतना चोटा परिवान केवल घर में ससुर हो कि बस उत्ता ही बहुत है पती हो और बेटी हो अच्छा माता है किता जोड़दार जोड़दार ग्यान देती है अपनी बेटी को किता जोड़दार क्यों देन को लगी देती है जित्ता तिरे से बने उत्ता करा कर खुद के लिए बना ले पती के लिए बना लो बच्चों के लिए बना लो कमरे में ले जाओ बैट के खाओ किसी के लिए मज़दार अगर जो आपने अपनी बेटी को ग्यान दिया है वो आपकी बहु करे तो केसा लगे मनदरी से बोलो अरे बोलो तो अपनी बेटी को तकलीप में देखती हो तो तुरन कह देती हो और अपनी बहु जो घर में है वो भी तो किसी की बेटी है वो भी तो किसी की बेटी है की नहीं अरे बोलो तो सही है की गलत है तो जेसा वेवार आप अपनी बेटियों के लिए रखे हो वैसा वेवार अपनी बहुँआ के प्रति भी रखे और बहुँआ से निवेदने नंदे आएं तो तवे लेजे सा मुमत बना कथा में कहा ता तीन को देने से कभी नहीं घटता संत ब्रहम्मन को देने से कभी नहीं घटता बेहन बेटी को देने से कभी नहीं घटता और गव माता को देने से कभी नहीं घटता कभी नहीं घटता आपका दिया हुआ आपको बढ़ाएगा खूब बढ़ाएगा देने में इमत है तो देखो बहन बेटियां कई माता है करती है देखो संकट संबार की कथा में लिखा है श्यू महापुरान में लिखा हुआ है सोला संबार कोई करता है इधर संकट संबार करते हैं लोग संकट संबार सोला संबार अगर करते हो या कोई भी उध्यापन आप करते हो चाहे चतूरती का उध्यापन करो चाहे चोट का उध्यापन करो चाहे पीच का उध्यापन करो चाहे गणगोर का उध्यापन करो जिस बेहन बेटियां तो उस उद्ध्यापन में आएंगी, पर वो डान लेने की हगदान नहीं होती, क्योंकि हमने बेहन बेटी का खुद दान किया, किया की नहीं किया, कन्या दान, जब दान किया, कई माता है कहती हम तो हमारी बेहन बेटी को दान दे देंगे, हमारी बेहन बेट में पेटिए इमांदारी से गिया आप हम की अमनों के सब का और आप के लिए oma के से दान नहीं इन हाप आपका हलेती ही मुआ है मुआ नहीं है इंद की विशेष्छता किसको कही मुए inan करो वेवहुल अच्मी क और द्हापन करो तो अपने घर की नारियों को छोड़ कर दूसरों को न किनो जो हम दूसरे को एक लोटा देंगे नर्यल देंगे कुछ देंगे तो वो दान कहलाएगा हम अपने वालों को देंगे तो तो घर की घर में चले गया और वो भोग अगर हमारे करने में आ गया राजामरिश की कता सुनी भागवत में एक गाय का दान राजामरिश ने दे दिया वो गौमाता चली गई ब्रहमन के साथ ब्रहमन ने उसको वह गाए फूता तोरड़के राज़ाअम रिष्किया चली गई क्योशाला में गई राज़ा-ंस ने दूद निकल वाया गाइओ का। वो दूद उस गाय का दूद भी उसमें मिल गया और राजा अमरिश ने पी लिया तो उसको कबूतर की योनी में जाना पड़ा मातर दान करी हुई गाय का दूद पिया तो कबूतर की योनी में चले गया शांस्तर करता है हम जो दान कर रहे हैं उस दान को गिरन करें वो स्रिष्ट दाने क्यों नहीं खाते बेटी के घर का बेटी के घर का क्यों नहीं खाते क्योंकि हमने क्या करा क्या दान करा जम के बोलो कन्या दान करा इसलिए बेटी के घर का नहीं खाते भाईया नीरज भीया कई जगा हम भंडारों में जाते हैं तुम्हां लोग कहते हैं हमारी तरफ से भंडारे में एक पीपा घी का दान क्या बोलते हैं एक पीपा घी का दान अब जिस सेड़ जी ने एक पीपा घी का दान करा है विश्णु पुरान सिव पुरान कहती है उस घी की नुक्ती बुंदी हलुआ पूरी कुछ मत खा लेना क्योंकि तूने बोला है दान और दान कर दिया और उसी का बनाया हुआ खा लिया तो नरत भोग न पड़ेगा इसलिए हमारे यह क्या करते है एक पीपा घी भगवान के परसाथ के लिए दिया परसाथ के लिए दिया तो तू भले अब नुक्ती घर में भर के ले जा अब तू भले हलुआ पूरी घर में भर के ले जा क्योंकि परसाथ तो ले सकते हो पर जहां तुम्हारे मुक्से निकल दान किया मैंने एक फीपा घी दान करा मैंने एक बोरी सक्कर दान करी मैंने एक बोरी गेहूं का दान करा दान कर दिया तो उसको भाग नहीं गरन करना राजा अमरिश ने गाय का दान देकर उसी गाय का दूद पी लिया तो नरक जेसा जीवन भीता कबूतर की योनी में पड़ देया बहुत सोच समझ के दान करना पड़ता है मिटिंग में बेखते हैं तो लोग कह देते हैं हमाई तब से लिख लो एक फीपा घी का दान अरे भाई या दान करा है तो भंडारे में खाने मत जाना भूल से भी दान की प्रिभाश्या क्या है दान कहते किसको सबसे प्रबल दान कौन सा होता है सबसे प्रबल दान कौन सा बोलो तो अवरत दान कौन सा दान अवरत दान मालूम कौन सा होता है जब घर के बहु के घर में delivery हो रही हो और बच्चा होने के बाद चाल लड़का हो चाल लडकी हो उसका नाल कटे है उससे पहले जो दान दिया जाए भले एक मुठ्वी चावल दे दो छाए एक मुठ्वी ग्यों दे दो नाल कटने से पहले बस वो दान अमर दान कहलाता है वो कभी जिंड नहीं है उसको करते अबरत दान उस दान की कोई परिवासा ही नहीं है वो दान प्रवल दान है उस दान की प्रखड़ता है उस दान की स्विश्च दान अबरत दान कहोगे महाराजी सू तक लगेगा, सू तक कब लगता है, सूवा कब लगता है, जब नाल कट जाए तब, नाल कटने से फेले सूवा नहीं लगता है, इसलिए दान कर सकते हैं, सूवा कब लगेगा, जब नाल कट जाएगी, तब पर आज के जमाने में वो दान नहीं हो पाता क्योंकि बच्चे होस्पिटिल में जनम लेते हैं किती सुंदर बात की पेले बच्चे दादी के घर में जनम लेते थे तो दादी से प्रेम जादा होता था तो दिनबर दादी के पास रहते थे नानी के घर में बच्चे पेदा होते थे तो नानी के घर से प्रेम होता था मामा नाना मोसी से तो उनके घर जादा जाते थे आज के जमाने में बच्चे हास्पिटिल में पेदा होते हैं इसलिए हर दो-चार दिन में हास्पिटिल चले जाते हैं थोड़े सी भी मिमारी पड़ी मोसी की याद आ गई हास्पिटिल वाली सिस्टर की बच्चों को थोड़ी सी खासी चली डाप्टर मोसा की याद आ गई क्यों हास्पिटिल में पेदा होगे इसलिए हास्पिटिल से प्रेम है, नानी के घर पेदा होते तो नानी से होता, दादी के घर पेदा होते तो, आप में से बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो पुराने समय में, तो दादा नानी के जादा नानी के जो पेदा हुए तो नाना नानी से बहुत प्रेम होता, कई म तुम देखना बच्चों को घर में रेंगे बिमार जैसी हास्पिटिल की सीडी चड़े बाद डाक्तर ने हाथ पकड़ा और अच्छे हो उत्ती देर में अच्छे अच्छे समझ में नी आया तुम कोई नी समझ में कि अच्छा के से हो गया अभी तो तीटेश भूकार था क्योंकि नाना और मोसी का भला करें पांसर रुपे देओ मारे मामा जी को इसने फिर वही बाली बात आ गई यह तो प्रेम की बात तेरे उदो बंदगी तेरे बस की कि मुझे सिब फार बंदगी फिर रुपे यह तो तेरे भलाई पिर्ड़ नी आए में क्योंकि दूली षव। झाल झाल